नमस्कार दोश्तों, हमारे चैनल में आज सभी का हारदिक स्वागत है आजकल की बिजी लाइस्टाइल और अस्वस्त खानपान के कारण थाइराइट के मरीजों के संख्या लगतार बढ़ रही है थाइराइट को कुछ लोग साइलेंट के लियर मानते हैं क्योंकि इसके लक्षर बहुत देर में पता चलते हैं आमतोर पर महिलाएं इस रोग का ज्यादा शिकार होती है थाइराइट गरंथी गर्दन में श्रवास नली के ऊपर वोकल कोट के दोनों और दो भागों में बनी होती है यह तितली के आकार की होती है थाइराइट गरंथी थाइरोकसी नामक हार्मोन बनाती है इस हार्मोन से शरीर की एनरजी, प्रोटीन उत्पादन और अन्य हार्मोन के प्रती होने वाली सब्वेदन शीलता कंट्रोल होती है ये गरंथी शरीर में मेटबोलिजम की गरंथियों को भी कंट्रूल करती है। थाइरेट की वजह से शरीर की रोग प्रती रोधक्षमता कम हो जाती है। इसलिए इसकी वजह से शरीर में एक्टई अन्य समस्याएं शिरू हो जाती है। थाइरेट के समानने लक्षरों में जल्दी धकान, शरीर सुस्त रहना, थोड़ा काम करते ही एनरजी खत्म हो जाना, डिप्रेशन में रहने लगना, किसी भी काम में बनना लगना, या दाश कमजोर होना और मांस्पेशियों और साथ हिसाथ जोड़ों में दर्ध होना शामिर इन सभी समस्याओं को आम समझ कर ज्यानतर लोग इगनोर कर रही हैं, जो बाद में खतरनाक साबित हो सकता है, दोस्तो थाइरेट जैसे रोग को सही करने के लिए लोग नचाने कितने रुपे खर्च करते रहते हैं, लेकिन आज हम आपको बताने जा रही हैं, इसको सही करन का एकदम सटी को पाए, जिससे ना सिर्फ आपको कही जाने की जरुत होगी, बलकि आपको कोई भी पैसा खर्च नहीं होगा, और घर बैठे बैठे, आप अपने थाइरेट को कम कर सकते हैं, थाइरेट नामक रोग से निजात पाने के लिए अलसी रामबाड लुसका है, अ अलसी में भरपूर मातरा में ओमेगा 3 पैटी एसिड होता है, और यह एसिड थाइरेट ग्रंथी के सही तरीके से काम करने में आवश्यक भूमी का दिभाता है, दोस्तों अगर आपको भी थाइरेट की बिवारी है और आप इससे पीडित है, तो आप अलसी का तेल या फिर अलसी का प्रियोग कर सकते हैं, इससे आप थाइरेट यसी खतरनाक बिमारी से चल्द ही निजात पालेंगे, और आपको इससे कोई भी अन्यसमस्या नहीं होगी, और अगर आपको हमारी ये खास जानतारिया वीडियो अच्छी लगी है, तो इस वीडियो को लाइक करें, हम इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर जरू करें